हाय गाइस, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपना चैनल Technical Kaise में। गाइस आज के इस वीडियो में हम आप सभी को बताने वाले हैं, आप सामने देख सकते हैं कि लैपटॉप है और ये है hp का लैपटॉप। दोस्तों आज हम इस वीडियो में कंप्लीट आपको ये बताने वाले हैं कि लैपटॉप को कितने तरीके से ON और OFF किया जा सकता है। दोस्तों अगर हो सकता है आपका एक तरीका मालूम हो या दो तरीका मालूम हो तो, लेकिन इसमें आपको हम बताने वाले हैं कि कितने तरीके से आप लैपटॉप को OFF या ON कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आपको बता दें कि लैपटॉप को ON करने का जो तरीका होता है सिर्फ एक तरीका है, जो कि एक बटन होता है। यहाँ पे देख सकते हैं बटन होता है, इसको आप प्रेस कीजिए, एक क्लिक कीजिए, ये जो है सो लैपटॉप ON कर देगा। लेकिन OFF करने का तरीका बहुत सारा है। तो चलिए लैपटॉप को सबसे पहले हम ON करते हैं, फिर आपको OFF करने का तरीका हम बताने वाले हैं। तो यहाँ पे प्रेस करेंगे और देखिए लैपटॉप ON होना शुरू हो जाता है। तो जैसे ही लैपटॉप ON होगा फिर आपका डेस्कटॉप मोड ON हो जाता है और लैपटॉप वर्किंग के लिए तैयार हो जाता है। फिर हम आपको OFF करने का तरीका बताएंगे। आप स्क्रीन को भी अच्छे से देखिएगा, यहाँ पे हम टेक्स्ट में भी आपको बता देते हैं कि क्या-क्या तरीका है और क्या-क्या बटन को प्रेस करने से कितने तरीका से OFF किया जाता है। तो तब तक हम इस डेस्कटॉप, डेस्कटॉप मोड को आने देते हैं, जितना भी समय लगे ON होने में। तो आप देख सकते हैं कि ये लैपटॉप जो है सो ON हो चुका है। अब हम आपको बताएंगे कि कितने तरीका से इसको आप जो है सो OFF कर सकते हैं। दोस्तों आपको बता दें कि सबसे पहले यहाँ पे देखिए एक यहाँ पे स्टार्ट का बटन होता है, जिसको आप विंडोज़ में भी बोल सकते हैं। तो इस पे चलिए, चलिए एक बार हम जो है लैपटॉप को रिफ्रेश कर लेते हैं ताकि लैपटॉप अच्छे से वर्किंग के लिए तैयार हो जाए। दोस्तों आपको बता दें कि लैपटॉप पे मेरा चैनल पे बहुत सारा वीडियो है। अगर आप लैपटॉप के बारे में अच्छे से जानकारी चाहते हैं, सभी तरह का जानकारी चाहते हैं, तो लैपटॉप के बारे में बहुत सारा वीडियो है, आप उसे ज़रूर से ज़रूर देखिएगा। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे स्टार्ट बटन पे जाना है, क्लिक करना है और यहाँ पे पावर का बटन है, एक बार पावर पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे देखिए शट डाउन, शट डाउन पे आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा ये लैपटॉप OFF हो जाएगा। उसके बाद देखिए ये हो गया एक तरीका। अब दूसरा तरीका क्या है? दूसरा तरीका दोस्तों यहाँ पे देखिए ये कीबोर्ड आपको दिख रहा होगा और इसको बोलते हैं अल्ट। यहाँ पे देखिए अल्ट है और इसको अल्ट को प्रेस कीजिए, इस कुछ इस तरह से देखिए हम अल्ट को यहाँ पे प्रेस कर दिए और यहाँ पे देखिए एफ फोर है, ऊपर में एफ फोर। कीबोर्ड के बारे में मैंने वीडियो बना दिया है कि किस तरीका से कीबोर्ड का बटन का क्या-क्या काम है, तो उस वीडियो को आप ज़रूर से ज़रूर देख लीजिएगा। तो अल्ट के साथ एफ फोर दबाइए और स्क्रीन पे आप गौर से देखिए यहाँ पे विंडोज़ का ऑप्शन आ गया है कि यहाँ पे ऑफ को ON OFF करने का बटन आ गया। तो यहाँ पे देखिए शटडाउन लिखा हुआ है। कैमरा क्वालिटी कुछ अच्छा नहीं होने के कारण से हो सकता है आपको शो नहीं कर रहा होगा, लेकिन यहाँ पे चलिए हम ब्राइटनेस को कम करते हैं और दिखाते हैं, नहीं शो हो रहा है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो है सो शटडाउन लिखा हुआ है और यहाँ पे ओके, कैंसिल और हेल्प का ऑप्शन है। चलिए थोड़ा सा कैमरा को पास करने की कोशिश करते हैं।
हो सकता है अब आपको अच्छे से शो कर रहा होगा। यहाँ पे देखिए शटडाउन है और ओके कैंसिल का बटन है, तो आपको जैसे ओके कर दीजिएगा तो ये लैपटॉप ऑफ हो जाएगा। ठीक है, दूसरा ऑप्शन हो गया। ये दूसरा तरीका था लैपटॉप को ऑफ करने का। तीसरा क्या तरीका है, मान लीजिए दोस्तों आप ये तरीका अपना लिए, दूसरा तरीका भी सीख लिए। अब तीसरा तरीका ये है कि यहाँ पे देखिए ये पावर बटन जो है, इस पावर बटन को भी अगर आप ऑफ कर देते हैं तो ये लैपटॉप ऑफ हो जाएगा। तो दोस्तों ये चार तरीका है जो कि आपको बिना किसी सॉफ्टवेयर का, बिना किसी अच्छे या कुछ डीप नॉलेज का आप तीन तरीका से लैपटॉप को ऑफ कर सकते हैं, जो कि हमने आपको इस वीडियो में बता दिया है। अब चलिए आपको स्क्रीन पे हम लिख देते हैं कि क्या-क्या करना था और कैसे कैसे, ताकि आप भी कहीं पे लिख लें और आपको लंबे समय तक याद रहे। तो गाइज आप देख सकते हैं कि ये तीन तरीका है जो कि हम आपको इस वीडियो में बताए हैं। चलिए थोड़ा सा फ़ोन को यहाँ पे पास में लेके चलते हैं ताकि आपको अच्छे से पता चल सके। देखिए पहला है स्टार्ट बटन पे जाना है, वहाँ पे पावर को सेलेक्ट करना है, फिर शटडाउन पे क्लिक कर देना है, लैपटॉप ऑफ हो जाएगा। दूसरा ऑप्शन था अल्ट को दबाए रखना है, साथ में एफ फोर को दबाना है, फिर शटडाउन का ऑप्शन दिखेगा, उस पर आपको ओके कर देना है। तीसरा था कि पावर का जो बटन होता है जिससे ऑफ होता है ON होता है, ON होने वाले बटन को ही पावर बटन बोला जाता है, उस पर आपको कुछ देर प्रेस करना है तब भी लैपटॉप ऑफ हो जाएगा। तो यही तीन तरीका था जो कि आपको इजी लैपटॉप को आप ऑफ कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर पहली बार आए तो ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।